Hey guys, welcome back in crypto Dhamaal. Happy bonk का प्रीसेल चल रहा है, ठीक है। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हैप्पी बॉन्क जो है up and down up and down जो सिचुएशन दिख रहा है ना, यहाँ पे एक न्यू अपडेट के बारे में ही है। इसके ऊपर क्लिक करना है। आप जैसे ही क्लिक करने वाले हैं, क्लिक करेंगे तो आपका जो है इस तरह से डेप बिल्डर ओपन हो जाएगा, डायरेक्टली बाइंग के प्लेस पे ले आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से कुछ काम कर रहा है इसका सिस्टम। धीरे धीरे सब कुछ जो है ओपन हो रही है। सिक्स डे लेफ्ट है, सिक्स डे के बाद जो है यहाँ पर जो है हैप्पी बॉन्क का प्री सेल जो है ख़त्म हो जाएगा। तो आप लोगों को यहाँ पे जो है इंटरेस्ट दिखाने की ज़रूरत है, ठीक है। तो ज़रा सा हम चाहते हैं कि देखा जाए कि मार्केट का क्या हाल है, है ना। Coin market cap, coin market, market का हाल क्या है। The global crypto market is 2.66 trillion. वैसे तो सब कुछ ठीक है, कोई वैसा कोई मार्केट में डंप देखने को मिल नहीं रही है। 0.25 की अप है। और अगर हम डोमिनेंस की अगर बात करें तो बाइन बीटीसी का तो डोमिनेंस 51% है। कल के मुकाबले में डोमिनेंस थोड़ा कम है, कल नहीं डे आफ्टर टुमारो, ठीक है। डे आफ्टर टुमारो बीत गया, डे आफ्टर यस्टरडे, ठीक है, जो बीत गया उस वक्त जो है डोमिनेंस 51% थी, 52% थी, लेकिन 51 परसेंट मतलब इट्स मीन्स दैट कि कहीं ना कहीं बैलेंस पे काम कर रही है, ठीक है। और इथेरियम तो अपनी डोमिनेंस 3% रखे थी, तो इथेरियम का डोमिनेंस 2% डाउन हो गई, कोई दिक्कत नहीं, अच्छी है, नो प्रॉब्लम। और एक न्यूज़ ये भी है कि एफ टी एक्स नाम का एक एक्सचेंज हुआ करता था, जिसके अंदर जो है उसका सी ई ओ जो है सैम बैंक फायर्ड हुआ करता था, ठीक है। मतलब सैम नाम का एक बंदा जो था जो एफ टी एक्स का एक सी ई ओ हुआ करता था, तो उन्होंने जो है करीबन जो है 11 बिलियन डॉलर का जो है मैनिपुलेशन किया था, फ्रॉड किया था, जिस मामले में जो है ये देखिए, ये जो सामने दिख रहा है बंदा, ये बंदा ने ही फ्रॉड किया था एफ टी एक्स एक्सचेंज को लेकर, है ना। काफ़ी बिलियंस ऑफ डॉलर जो है फ्रॉड किया था, तो जिसकी फ्रॉड की जो है ना सामने आ गई, आ, दो नवंबर 2022 को जो है इसकी फ्रॉड की उजागर हुई थी। कॉइन डेस्क नाम का वेबसाइट में इसकी पूरी आर्टिकल छपी थी, जिसके वजह से जो है इसके अंदर जो है एफ टी एक्स एक्सचेंज के अंदर क्रैश देखने को मिला था। और ट्वेंटी फाइव ईयर्स का इसका जो है सज़ा सज़ा दिया गया है कि 25 साल तक ये जेल में रहेंगे, क्योंकि इन्होंने जो है पब्लिक फ़ंड को जो है गलत तरीके से इस्तेमाल किया, उसको इस तरह से इस्तेमाल नहीं करने चाहिए थे। तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के लोअर कोर्ट ने इन्हें जो है सज़ा सुनाई है, जो कि इन्वेस्टर्स के और होल्डर्स के पक्ष में सज़ाएँ सुनाई गई है। ठीक है, ये बहुत अच्छी बात है। करीबन 25 साल की सज़ा सुनाई गई है। तो इससे ये क्या है ना, crypto करेंसी के जो मार्केट है, जो दुनिया है, इस दुनिया में जो है एक पॉजिटिव वाइब्स आएगी कि अगर कोई इस तरह के फ्रॉड करता है तो फ्रॉड करने वाला बच नहीं सकता है। ठीक है, इस प्रकार का कुछ चीज़ है, है ना। और, और एक बात है कि ओके एक एक्सचेंज जो है अपनी 30 अप्रैल तक जितने भी विदड्रॉल है वह सब के सब विदड्रॉल बंद हो जाएंगी। ओके एक्स एक्सचेंज जो है तीस अप्रैल के बाद से जो है अपनी सारी के सारी एक्टिविटी जो है एंड सारी के सारी जितनी उसकी कामें हैं, मतलब वो एफ ओ के एक्स एक्सचेंज जो है तीस अप्रैल के बाद से इंडिया के अंदर कोई भी सुविधा नहीं देने वाली। तो ओके एक्स एक्सचेंज से जो कोई भी जुड़ा है वो लोग ओके एक्स एक्सचेंज से निकल जाएं, उनके जितने भी फंड है ओके एक्स एक्सचेंज से वहाँ से विदड्रॉ कर ले, अदरवाइज़ तीस अप्रैल के बाद से जो है वो कुछ नहीं कर पाएंगे। बाइनेंस की तो जो आ, बात है वह पॉजिटिव न्यूज़ कुछ कुछ निकल के आ रही है कि बाइनेंस वापस लौट के आएगा, प्ले स्टोर में मौजूद होने वाला है, ये सब पॉजिटिव न्यूज़ निकल के नज़र आ रही है। ठीक है, तो बाइनेंस के लिए कुछ अच्छी बात है। कू कॉइन ने भी जो है अपनी अच्छी खासी पकड़ बनाने की कोशिश कर रही है। कू कॉइन, बाइनेंस ये सब है जो इंडिया के अंदर जो है आने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, और जहाँ तक बात रही कि ओके एक्स एक्सचेंज की वापस नहीं आएगा, और ओके एक्स एक्सचेंज को इसलिए मैं खबर कर रहा बता रहा हूँ क्योंकि ओके एक्स एक्सचेंज जो है दुनिया का टॉप टेन एक्सचेंज में से शुमार होता है, जिसकी वजह से मैं आपको बता रहा हूँ। और इसका प्री सेल जो है हैप्पी बॉन्क का प्री सेल वो ख़त्म होने वाला है छः दिन के अंदर, तो आप लोग अपनी इंटरेस्ट दिखाने की कोशिश कीजिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, फिलहाल के लिए इतना ही। Thanks for staying here, मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।